Hello student, good morning. Lecture 12 में और लेक्चर 11 में हम लोग विद्युत विभव के बारे में पढ़े थे। किसके बारे में? विद्युत विभव यानी electric potential के बारे में पढ़े थे। और ये चर्चा किए थे कि विद्युत विभव अदिश राशि यानी स्केलर क्वांटिटी है। विद्युत विभव कैसी राशि है? स्केलर क्वांटिटी है यानी अदिश राशि है। और अदिश राशि का कोई भी कैलकुलेशन, कोई भी गणना कैसे होता है? साधारण बीजगणितीय नियम के अनुसार होता है। लेक्चर नंबर 12 में बिंदुवत आवेश के कारण विद्युत विभव निकाले थे हम लोग। बिंदुवत आवेश के कारण विद्युत विभव का सूत्र मिला था V बराबर one by four pi epsilon naught epsilon R Q upon R, जहां एप्सिलॉन और माध्यम का परावैद्युतांक है। अगर यही हवा के लिए बात करें तो एप्सिलॉन आर वन हो जाता, तो V बराबर सूत्र हो जाता one by four pi epsilon और क्यू बाई आर हवा के लिए। तो आज का टॉपिक क्या है, आज हम लोग क्या चर्चा करेंगे? तो आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं बहुल आवेशों के कारण विद्युत विभव। बहुल मतलब होता है बहुत, तो बहुत आवेशों के कारण विद्युत विभव। तो विद्युत विभव कैसी राशि है? तो विद्युत विभव अदिश राशि है। विद्युत विभव कैसी राशि है? अदिश राशि है। अतः जब बहुत सारे आवेशों के कारण विद्युत विभव निकालना हो, परिणामी विद्युत विभव निकालना हो, तो क्या करेंगे? तो प्रत्येक आवेश के कारण विभव निकाल लेंगे अलग अलग, और सबको निकाल के जोड़ देंगे, परिणामी विद्युत विभव हो जाएगा। तो चलिए कुछ लिखते हैं और इसके बाद, इस थ्योरी के बाद इसमें हम लोग क्या करेंगे, आज कुछ numericals देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले लिखते हैं विद्युत विभव कैसी राशि है। बताए थे पिछले वीडियो में, विद्युत विभव, विद्युत विभव कैसी राशि है? तो विद्युत विभव अदिश, अदिश किसको बोलते हैं? स्केलर को। विद्युत विभव अदिश राशि है, अदिश राशि है, ठीक है। अतः, अतः बहुत, बहुत या बहुल एक ही होता है। अतः बहुत, बहुत मतलब इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? मेनी। अतः बहुत आवेशों के कारण, अतः बहुत आवेशों के कारण किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर परिणामी, परिणामी का मतलब समझते हैं रिजल्टेंट, परिणामी विद्युत विभव, परिणामी विद्युत विभव का मान, का मान प्रत्येक परिणामी विद्युत विभव का मान प्रत्येक आवेशों के कारण, प्रत्येक आवेशों के कारण, प्रत्येक आवेशों के कारण उत्पन्न विद्युत विभव के, उत्पन्न विद्युत विभव के, तो अदिश राशि है ना, तो यहाँ पे कैसा योग होगा, सदिशीय या बीजीय। तो अदिश राशि का कैलकुलेशन साधारण बीजगणित द्वारा होता है, और साधारण बीजगणित को हम लोग क्या कहते हैं, बीजीय। उत्पन्न विद्युत विभव के बीजीय योग के, बीजीय योग के, बीजीय योग के बराबर होता है, बीजीय योग के बराबर होता है। तो बहुत ही सिंपल डेफिनेशन था इसका, आप लोग देख लीजिए। क्या बोले, विद्युत विभव अदिश राशि है, अतः बहुत आवेशों के कारण, अतः बहुत आवेशों के कारण किसी बिंदु पर परिणामी विद्युत विभव का मान प्रत्येक आवेशों के कारण उत्पन्न विद्युत विभव के बीजीय योग के बराबर होता है। तो यहाँ तक स्पष्ट है, कोई प्रॉब्लम है किसी को? नहीं ना। तो ये एकदम सिंपल डेफिनेशन था। अगर मान लेते हैं कि इन बिंदु आवेश है, कितना इन, चलो लिख देते हैं, माना कि बिंदु आवेश, माना कि बिंदु आवेश Q1, Q2, Q3 और उसके बाद भाई dot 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 Qn के कारण, के कारण एक बिंदु पर या किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर किसी बिंदु पर उत्पन्न क्या विद्युत विभव पढ़ रहे हैं ना, उत्पन्न विद्युत विभव, उत्पन्न विद्युत विभव V one comma V two V three dot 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 V N हो तो, हो तो परिणामी, हो तो परिणामी विद्युत विभव होगा, हो तो परिणामी विद्युत विभव होगा, परिणामी विद्युत विभव होगा। परिणामी विद्युत विभव क्या लिख दे, V। परिणामी विद्युत विभव क्या मान ले रहे हैं, V मान ले रहे हैं, तो V बराबर हो जाएगा V one plus V two plus V three plus dot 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 V N. दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, चलो कोई बात नहीं है। परिणामी विद्युत विभव क्या लिख देंगे, V बराबर V one plus V two plus V three plus dot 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 plus V N. अब तो दिख रहा होगा, ठीक है। अब देखो, चूंकि आप जानते हो कि V बराबर क्या होता है, one by four pi epsilon naught, तो V बराबर one by four pi epsilon naught, ये तो सब में रहेगा, रहेगा ना। उसके बाद V one के लिए क्या हो जाएगा, Q one upon R one, इसी तरह इसके लिए हो जाएगा plus one by four pi epsilon naught epsilon R Q two बटा में are to, ये इसके लिए हो गया। इसी तरह और आगे बढ़ते जाएंगे तो हो जाएगा plus dot dot plus one by four pi epsilon naught epsilon R Q N बटा में आर एन हो जाएगा। बोलो, अब इसमें कुछ कॉमन कर लेते हैं, तो आगे क्या हो जाएगा भाई, बोलो आगे हो जाएगा यहाँ पे V बराबर one by four pi epsilon naught epsilon R, हमने कॉमन कर दिया, तो यहाँ क्या बच गया, Q one by R one plus Q two by R two plus Q three by R three plus dot dot Q N by R N. तो यहाँ बच गया Q one upon R one plus Q two upon R two plus Q three upon R three plus dot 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 plus Q N बटा में आर एन।
देखो भाई, अब ये मत बोलना कि सर इसमें तो Q3 लिखबे नहीं किया, one by four pi epsilon naught Q three by R three लिखे नहीं, तो देखो ये डॉट डॉट है ना बीच में, तो ये डॉट डॉट में वो भी नंबर आएगा, ठीक है। अब बहुत आगे ना बढ़ा के हमने इतना ही पर कर दिया है, समझ रहे हैं ना, लेकिन इसमें अंदर है ना, तो चलो, तो ये हो गया। अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, V बराबर one by four pi epsilon naught epsilon R, और ये क्या है, ये Q one by R one का जोड़ है, तो ये एक दो तीन इंटीजर है और एक दो तीन इंटीजर है, तो जोड़ को हम लोग क्या कहते हैं, सिग्मा। और किसका जोड़ है, तो Q अपॉन आर का, और यहाँ पे क्या है, इंटीजर एक दो तीन, और यहाँ भी क्या है, इंटीजर। आई का मिनिमम वैल्यू कितना है, वन, और मैक्सिमम कहां तक जा रहा है, एन तक, तो ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये जो सूत्र है सभी प्रकार के माध्यम के लिए सत्य है, ये सभी प्रकार के माध्यम के लिए है। लेकिन अगर स्पेशली हवा के लिए कहे, निर्वात के लिए कहे, तो एप्सिलॉन आर तो एक हो जाएगा। ये जो अभी हम लोग सूत्र निकाले ये सभी प्रकार के माध्यम के लिए सही है, वो कोई भी माध्यम, क्योंकि इसमें एप्सिलॉन आर है, और एप्सिलॉन आर क्या था, माध्यम का अपेक्षित परावैद्युतांक। लेकिन अगर खास माध्यम कहे, यदि माध्यम, यदि माध्यम क्या हो, हवा या निर्वात हो, तो एप्सिलॉन आर बराबर एक होगा। अगर माध्यम हवा या निर्वात हो जाएगा तो एप्सिलॉन आर का मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, और उस स्थिति में सूत्र हो जाएगा V बराबर one by four pi epsilon naught, और फिर हो जाएगा यहां पे sigma Q I upon R I, I का मिनिमम वैल्यू वन और मैक्सिमम वैल्यू एन, और इससे हम लोग कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक है। जहां भी क्या है, जहां भी क्या है, जहां भी परिणामी, क्या यहां पे लिखे थे, जहां भी परिणामी विद्युत विभव है, जहां भी क्या है, परिणामी विद्युत विभव है। तो बहुल आवेशों के कारण विद्युत विभव आपको समझ में आया। चलिए अब देखते हैं इस पे आधारित कुछ क्वेश्चन।
और विद्युत विभव पर आज का ये पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन क्या है? तो पहला क्वेश्चन है कि 9 माइक्रोकुलम के बिंदु आवेश से, कितना? 9 माइक्रोकुलम के बिंदु आवेश से 5 मीटर की दूरी पर कितना आवेश है? माइनस दो माइक्रोकुलम का दूसरा बिंदु आवेश रखा है और दोनों आवेशों के बीच की दूरी कितनी है? 5 मीटर। दोनों आवेशों के बीच की दूरी 5 मीटर है। और फिर करें इन दोनों आवेशों से 3 मीटर की दूरी पर स्थित बिंदु पर विद्युत विभव ज्ञात करना है। यानी दूरी जो है दोनों बिंदु से 3 ही मीटर है, ये दोनों बिंदु आवेश से 3 मीटर की दूरी है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे दिया गया है, क्वेश्चन में कुछ दिया गया है। तो अगर आप पढ़े होंगे क्वेश्चन तो समझ में आ गया होगा क्या दिया है। Q1 दिया है, Q1 बराबर कितना है? Q1 बराबर है 9 माइक्रोकुलम, यानी nine into ten to the power minus six coulomb. Micro समझते हैं ना भाई, इतना ही होगा ना। अब देखो Q2 कितना हो जाएगा? Q2 हो जाएगा माइनस दो माइक्रोकुलम, माइनस दो गुने दस के पावर माइनस सिक्स कुलम। और याद रखना विद्युत विभव कैसी राशि है? आदेश, इसलिए उसका चिन्ह के साथ लिखेंगे, ठीक है। अब क्या करना है, ऐसे देखो, मान लो यहां पे आपको कह रहा है कि Q1 है, यहां पे क्या है? Q1 है, और यहां पे कह रहा है Q2 है, और ये दोनों के बीच की जो दूरी है 5 मीटर है। दोनों के बीच की दूरी कितनी है? 5 मीटर। फिर करें इन दोनों आवेश से 3 मीटर की दूरी पे, तो अगर इधर बिंदु मानोगे तो इससे तो 3 हो जाएगा, लेकिन इससे 8 हो जाएगा। मान लो हम यहां मान लिए Q2 से 3 मीटर, तो जब Q2 से 3 मीटर दूरी ली है तो Q1 से 8 हो गया ना, तो इधर नहीं होगा। अगर इधर 3 मीटर ले ले Q1 से तो Q2 से 8 हो जाएगा। तो हमको ऐसे जगह लेना है क्योंकि कह रहा है कि इन दोनों आवेशों से 3 मीटर की दूरी पे, तो या तो इसके ऊपर होगा ना तो ये नीचे होगा, बीच से, मध्य बिंदु से। तो मान लो ये ऐसे हो गया और ये बिंदु हो गया P, और इसी P बिंदु पर परिणामी विद्युत विभव ज्ञात करनी है। और ये जो दूरी है ये कह रहा है 3 मीटर है, और ये दूरी भी कितना है, और ये दूरी भी है 3 मीटर। समझ गए ना। तो दोनों आवेशों के बीच की दूरी को हम लिख लेते हैं d, ऐसे इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन लिख लेते हैं। और सपोज that ये है R1 और ये है R2, तो R1 का मान कितना है, जितना R2 का है, और दोनों को R मान लेते हैं, दोनों कितना है 3 मीटर।
यहां तक स्पष्ट है, क्योंकि अगर इधर लेते Q1 से तीन मीटर तो Q2 से आठ हो जाता, अगर Q2 से तीन मीटर इधर लेते तो Q1 से हो जाता। तो जब भी, भी होगा तो इसके जो लंब समद्विभाजक है जिसको निरक्ष बोलते थे उसी पर होगा, चाहे ऊपर लो या नीचे लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इतना हो गया। अब क्या करेंगे कि विद्युत विभव अदिश राशि है तो दोनों के चलते निकाल के फिर दोनों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो पहले किसके वजह से निकाल रहे हैं बोलो, Q1 के कारण, किस आवेश के कारण, Q1 के कारण विद्युत विभव, यानी पहला विद्युत विभव किसके वजह से निकाल रहे हैं हम, Q1 के कारण। तो Q1 के कारण विद्युत विभव को हम V1 मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं भाई, V1। तो V1 बराबर क्या हो जाएगा बोलो, वन बाई, कुछ नहीं बोला जाए तो हवा माना जाता है, one by four pi epsilon naught Q one बटा में आर। देखो कुछ नहीं बोला है तो हवा लेंगे, कौन सा माध्यम लेंगे, हवा। तो V1 का मान हो गया नौ गुने दस के पावर नौ। ये Q1 का मान कितना होता है, one by four pi epsilon naught का मान कितना होता है, नौ गुने दस के पावर नौ। और यहाँ पे Q1 कितना है, Q1 कितना है तो नौ और गुने दस के पावर माइनस छह, आर का मान कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो ये देखो नाना में इक्यासी या तीन से भाग दोगे तो सत्ताईस हो जाएगा, या तीन से यहाँ पे कटा दो तो तितिरी के नौ और फिर नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा। तो V1 का मान आ गया कितना, सत्ताईस गुने दस के पावर तीन वोल्ट। विद्युत विभव का मात्रा क्या होता है, वोल्ट। स्पष्ट है? चलो अगर नहीं हुआ स्पष्ट तो अब दूसरा देखते हैं, दूसरा भी तो इसी तरह निकालेंगे। अब किसकी वजह से, Q2 के कारण, Q2 के कारण विद्युत विभव, किसके कारण, Q2 के कारण तथा Q2 के कारण विद्युत विभव। तो Q2 के कारण क्या मान लेते हैं, V2। तो V2 बराबर सूत्र हो जाएगा one by four pi epsilon naught, कुछ नहीं बोले तो हवा, Q2 बटा में R2, R2 तो R ही है क्योंकि दोनों बराबर था तो R लिख दिए। तो V2 बराबर हो गया कितना हो गया, तो V2 बराबर यहां हो गया नौ गुने दस के पावर नौ, Q2 का मान कितना है माइनस दो गुने दस के पावर माइनस छह, आर का मान है तीन, तो देखो ये कट जाएगा ना, तितिरी का नौ, तो जब तीन बच जाएगा, द्वितीय आई छः, तो we to बराबर हो गया माइनस छः और गुने दस के पावर तीन वोल्ट। हमको चाहिए परिणामी विभव, इसलिए V बराबर हो जाएगा V one plus V two. V बराबर क्या हो जाएगा, V one plus V two. तो V बराबर हो गया कितना है वहां पे सत्ताईस गुने दस के पावर तीन, यहाँ माइनस छः गुने दस के पावर तीन, दोनों का पावर सेम है तो एक कॉमन करके घटा दे तो सत्ताईस में से छः गया इक्कीस और गुने दस के पावर तीन वोल्ट। ये आंसर समझ में आया, समझ में आया ना। इसको और छोटा में भी बना सकते थे, लेकिन हमने दोनों को अलग अलग निकाल के दिखाया। देख लो, देख के समझ के इसको उतार लेना है, ठीक है। अब देखो इसी को अगर छोटा में तुरंत बनाना होता तो कैसे बनाते हैं। चलिए इसी क्वेश्चन को दूसरी विधि से बना देते हैं। कैसे? दूसरी विधि से, सेकेंड मेथड। ऐसा नहीं कि वो अलग तरीका है, नहीं, बल्कि उसी को छोटा फॉर्म में कर दिए थे। आपको पता है V बराबर क्या होता है, V बराबर क्या होता है, V1 plus V two. या हमने निकाला था V बराबर O one by four pi epsilon naught, और फिर समेशन यहाँ पे क्या हो जाएगा, Q1 बटा में आर वन और प्लस क्यू टू बटा में are to, ये हो जाएगा, क्योंकि V बराबर हो जाएगा V1 plus V two. अब V1 का हो जाता है one by four pi epsilon naught Q one by R one, अब we to को हो जाता है one by four pi epsilon naught Q two by R two. तो one by four pi epsilon naught common कर लिए तो हो जाएगा यहाँ पे क्या हो जाएगा V बराबर, इसका मान तो हो जाएगा नौ गुने दस के पावर नौ, और क्यू वन कितना था, तो क्यू वन था नौ गुने दस के पावर माइनस छः, अब बटा में तीन, हैजा हो जाएगा प्लस माइनस माइनस दो गुने दस के पावर माइनस छः अब बटा में तीन, ठीक है। तो एलसीएम तो तीन ही रह जाएगा, तो हो जाएगा v बराबर नौ गुने दस के पावर नौ, और एलसीएम हो गया तीन, यहाँ हो जाएगा नौ और गुने दस के पावर माइनस छः और माइनस दो गुने दस के पावर माइनस छः। तो नौ में से दो कितना बच जाएगा, v बराबर हो जाएगा नौ गुने दस के पावर नौ, और नौ में से दो घट गया सात, और गुने दस के पावर माइनस छः और बटा में तीन, तो तितिरी के नौ हो जाएगा। बोलिए तो कितना होगा, सत्तरी के इक्कीस, और दस के पावर नौ में छः घट गया गुने दस के पावर माइनस तीन वोल्ट। देखिए यही आंसर था ना, तो ऐसे भी हम लोग बना सकते हैं इसको, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन विद्युत विभव का। तो अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन है किसी वर्ग के तीन कोनों पर, कोना का मतलब होता है शीर्ष, क्या होता है? शीर्ष। तो किसी वर्ग के तीन कोने पर Q, 2Q और 4Q आवेश रखा गया है। मतलब एक कोने पे Q, दूसरे कोने पे 2Q और तीसरे कोने पे 4Q आवेश रखा गया है। तो वर्ग के चौथा कोना पर कितना आवेश रखे कि वर्ग के केंद्र पर विद्युत विभव शून्य हो जाए। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन को आप एक बार अगर देख लोगे तो इस टाइप के जो भी क्वेश्चन रहेंगे वह आपसे बन जाएँगे। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन। कुछ दिया है गिवन that, कुछ दिया है भाई, बोलो ना, कुछ दिया है ना क्या? Q one Q, Q two, two Q, ठीक है, क्यू थ्री फोर क्यू, और चौथा आपसे पूछा है यानी Q four is equal to what, ये पूछा है। और कैसा स्थिति है? वर्ग है, मान लो ये वर्ग है, ये वर्ग है, मान लेते हैं ये वर्ग है, ठीक है। यहां पे Q1 है, यहां Q2 है, सपोज that यहां पे Q3 है और यहां पे Q4 है। अब कहां बताना आपको? केंद्र पर, यानी यहां बताना है। तो यहां विद्युत विभव बताना है, V का मान, विभव कितना है यहाँ पे? शून्य है। तो अगर ये R1 है, ये R2 है, ये R3 है, सॉरी अगर इसको R1 मान ले, इसको R2 मान ले, इसको R3 मान ले और इसको R4 मान ले, तो ये सब विकर्ण का आधा है। तो विकर्ण का आधा तो सबका बराबर ही होगा दूरी। तो यहाँ पे है R1 बराबर R2 बराबर R3 बराबर R4 बराबर R। आज चूंकि विकर्ण का आधा है तो हो जाएगा R root two by two, R नहीं ए रूट टू, अगर ये भुजा ए है तो पूरा होगा ए रूट टू आधा, चूंकि आधा आधा है तो बाई टू, समझ रहे हैं ना। वर्ग का विकर्ण होता है रूट टू इंटू भुजा, तो ऐसे हो गया। खैर हमको इसी का जरूरत है, इसका जरूरत पड़ेगा नहीं। तो देखो बहुत सारे आवेशों के वजह से विद्युत विभव का सूत्र क्या होता है, V बराबर V one plus V two plus V three plus V four.
होता है ना। आ, इसका वैल्यू कह रहा है क्वेश्चन कि जीरो है, प्रश्न कर रहा है भी का वैल्यू क्या है, जीरो है, परिणामी विद्युत विभव कितना हो जाए, जीरो हो जाए। तो V one, V two, V three सब में एक चीज कॉमन होगा क्या, one by four pi epsilon naught. कुछ नहीं बोले तो माध्यम हवा माना जाता है। Q one by R one plus Q two बटा में R two plus Q three बटा में R three plus Q four बटा में आर फोर हो जाएगा। अब इसको क्या कर सकते हैं, हम ऐसा लिख सकते हैं जीरो बराबर नौ गुने दस के पावर नौ, क्यू वन का मान है Q by R plus two Q by R plus four Q by R uh plus Q four uh by are हो जाएगा। बोलो अब यहां क्या लिख सकते हैं, जीरो और भागा ये करोगे तो जीरो ही रह जाएगा, जीरो में इसको इधर लाएंगे तो भाग लगेगा, तो जीरो में किसी भी नंबर से भाग देने पे रिजल्ट क्या होता है, जीरो। तो बच गया यहाँ पे सबका एलसीएम आर, आइए हो गया सेवन क्यू आ प्लस क्यू फोर आ बराबर जीरो। तो इसको फिर इधर आर को गुना कर दोगे, समझ रहे हो ना, एलसीएम आर ले लिए तो सब जुट जाएगा, तो seven Q plus Q four by R, तो आर को इधर ला दो तो फिर हो गया जीरो, तो हो गया सेवन क्यू आ प्लस क्यू फोर आ बराबर जीरो, तो क्यू फोर बराबर क्या हो जाएगा, माइनस सेवन क्यू। तो अगर इतना आवेश रहेगा तो केंद्र पे विभव क्या हो जाएगा, जीरो। तो देखो इस टाइप का जब भी, भी क्वेश्चन रहे, कोई भी आकृति रहे, अगर सबके लिए ये दूरी बराबर होता है तो आप कुछ मत कीजिएगा, जितना आवेश रहेगा, दस गो आवेश के लिए पूछे तो नौ गो तो देगा ना, तो नौ को जोड़ लीजिएगा और जितना आएगा उसमें माइनस लगा दीजिएगा, उतना ही दसवां आवेश का मान रखने पर विद्युत विभव शून्य हो जाएगा। मान लो यहां कहता कि दस कूलम्ब आवेश है, यहां कहता दस कूलम्ब आवेश है, यहां कहता पांच कूलम्ब आवेश है, कहता यहां कितना रखे तो कुल कितना हो गया पच्चीस, तो यहां हो जाएगा माइनस पच्चीस, समझ गए। मान लो यहां भी दो, यहां भी दो, यहां भी दो, तो कुल कितना हो गया छह, तो यहां हो जाएगा माइनस छह, समझ गए। अगर त्रिभुज भी होता, अगर ऐसे त्रिभुज होता, मान लो केंद्र पे कह रहा, यहां पे कह रहा केंद्र पे, ठीक है, मध्य बिंदु पे, आ यहां पे है पांच आ पांच दस, दस हो गया, तो ये जब माइनस दस रखेंगे तो यहाँ जीरो हो जाएगा, समझ गए ना। तो इस टाइप का क्वेश्चन अब उम्मीद कर रहे हैं आप बना लेंगे। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
और अगला क्वेश्चन ये है, क्या है अगला क्वेश्चन? तो अगला क्वेश्चन है कि तीन गुने दस के पावर माइनस आठ कुलम तथा माइनस दो गुने दस के पावर माइनस आठ कुलम के दो बिंदु आवेश एक दूसरे से पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर रखे गए हैं। इन दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के किस बिंदु पर विद्युत विभव शून्य होगा? ठीक है, तो हमने कहा कि माना कि ए बी को मिलाने वाली रेखा के बिंदु P पर विद्युत विभव शून्य होगा। तो कहने का मतलब है कि एक रेखा बना देते हैं हम, ठीक है, ऐसे रेखा बना दिए और इसको मान लेते हैं ए, आ इसको मान लेते हैं बी। आ यहां पे कितना है, तीन गुने दस के पावर माइनस आठ कुलम, और यहां कितना है, माइनस दो गुने दस के पावर माइनस आठ कुलम। तो इसमें इसको मिलाने वाली रेखा पूछा है कि ए बी को मिलाने वाली रेखा यानी इन दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के किस बिंदु पर विद्युत विभव शून्य होगा। तो देखो हमें नहीं पता है, इसमें दो स्थिति हो सकता है, एक बाहर के लिए और एक दोनों के बीच में। तो मान लेते हैं शुरू में कहां पे, ए बी के बीच में, यानी ए बी के अंदर, यानी बिंदु पी मान लेते हैं कि दोनों के बीच में कहीं है। तो विद्युत विभव भी जहां निकालते हैं या विद्युत क्षेत्र तीव्रता जहां निकालते हैं वहां प्लस वन रख देते हैं, क्योंकि एकांक आवेश के लिए परिभाषित है। और इस बिंदु को मान लेते हैं P, क्योंकि यहां पर लिखा है कि माना कि ए बी को मिलाने वाली रेखा के बिंदु P पर विद्युत विभव क्या है, शून्य है। और A से P की दूरी सपोज that हम x मान लेते हैं, कितना मान लिए, x। तो ये जो बाकी दूरी बच जाएगा ये हो जाएगा आ, सेंटीमीटर में ही रहने दे रहे हैं, तो ये हो जाएगा पंद्रह माइनस एक्स, पंद्रह माइनस एक्स, क्योंकि टोटल जो दूरी है वह कितना है, पंद्रह सेंटीमीटर। कोई प्रॉब्लम? तो इसमें दो स्थिति लेकर हम बनाएंगे। केस वन लिख रहे हैं, जब बिंदु P क्या है, जब P दोनों आवेश के कहां हो, अंदर हो, जब P अंदर हो, यानी दोनों आवेश के कहां है, अंदर, यानी एक बार अंदर भी हो सकता है बाहर भी हो सकता है, तो दोनों स्थिति को हम चेक करेंगे। तो जब P कहां पे लिए है, अंदर, तो A के कारण जो विभव होगा उसको लिख देते हैं VA। तो VA बराबर हो जाएगा one by four pi epsilon naught, P पे निकाल रहे हैं, और हो जाएगा Q A, Q A लिख देंगे। अब बटा में हो जाएगा X हो जाएगा, यानी आप लिख सकते हैं इसको नौ गुने दस के पावर नौ, चलो ना इतना ही छोड़ दो, हो जाएगा इतना। आ, तथा वी बी हो जाएगा one by four pi epsilon naught, यहां हो जाएगा क्यू बी, आ एक्स के जगह लिख जाएंगे पंद्रह माइनस एक्स। ठीक है, अब दोनों को कह रहा है कि विद्युत विभव शून्य करना है, यानी दोनों का परिणामी क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए। तो हम यहां लिख दे रहे हैं, प्रश्न से कह रहा है वी ए आ प्लस वी बी बराबर क्या करना है हमको, जीरो, जीरो करना है। अब वी ए का मान कितना है, दोनों में एक चीज तो कॉमन हो जाएगा, one by four pi epsilon naught, ये दोनों में है ना, और यहां पे लिख दे रहे हैं, दिख रहा है ना, क्यू ए आ बटा एक्स आ प्लस क्यू बी आ बटा में पंद्रह माइनस एक्स आ बराबर कितना हो जाएगा, जीरो। इतना दिख रहा है, देखो दोनों में होता है ना one by four pi epsilon naught, देखो क्या है, तो दोनों में कॉमन कर लिए तो ये बच गया। अब इसको one by four pi epsilon मतलब नौ गुने दस के पावर नौ, जब उधर ले जाएंगे तो जीरो हो जाएगा। अब वैल्यू रख दो, क्यू ए का वैल्यू कितना है, क्यू ए का वैल्यू है तीन गुने दस के पावर माइनस आठ, अब बटा में हो जाएगा एक्स, ये क्यू ए का हो गया। अब प्लस क्यू बी तो इसका हो जाएगा प्लस माइनस माइनस दो गुने दस के पावर माइनस आठ, अब बटा में पंद्रह माइनस एक्स, अब बराबर कितना हो जाएगा, जीरो। समझ रहे हो कैसे, इस संख्या को नौ गुने दस के पावर नौ को जीरो को उधर भाग देंगे तो जीरो हो जाएगा। अब Q A by X plus Q B by पंद्रह माइनस एक्स, दोनों का वैल्यू रख दिए तो देखो ये माइनस है, उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो जाएगा थ्री गुने दस के पावर माइनस आठ अब बटा में एक्स, अब बराबर हो जाएगा दो गुने दस के पावर माइनस आठ अब पंद्रह माइनस एक्स, ये तो कट गया। अब तिरछा गुना कर दो, ये हो जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, अब माइनस हो जाएगा थ्री एक्स, अब बराबर टू एक्स हो जाएगा। अब कितना हो जाएगा, पैंतालीस बराबर हो गया फाइव एक्स, तो एक्स बराबर हो गया पैंतालीस अब बटा में पांच, तो नौ पचे पैंतालीस, नौ सेंटीमीटर। और नौ सेंटीमीटर ये कहां से दूरी लिए थे, ए से, बिंदु ए से, बिंदु ए से नौ सेंटीमीटर कितना लेना पड़ेगा, बिंदु ए से। अस्पष्ट है। तो ये कब हम बनाए, जब बिंदु पी का लिए दोनों आवेशों के बीच में। ये जरूरी नहीं है कि बीच में, बीच में तो हो गया, एक बाहर भी कहीं जीरो होगा। ऐसे क्वेश्चन जब भी, भी रहेंगे तो उसके दो आंसर होते हैं। तो एक तो अंदर के लिए हो गया, अब किसके लिए बनाएंगे, बाहर के लिए। ये समझ गए, जब बिंदु पी कहाँ हो, केस वन लिए, जब बिंदु पी अंदर हो तो मिलाने वाली रेखा पे एक प्लस हो एक माइनस हो और दो बिंदु आवेश है तो उसका परिणामी जीरो दो जगह होगा, एक बाहर और एक अंदर। तो एक तो हो गया। अब देखते हैं दूसरा, और अब देखेंगे हम लोग जब बिंदु P कहाँ हो, ए बी के बाहर हो। केस टू, केस टू में क्या लेंगे, जब P बाहर हो, जब P कहाँ हो, बाहर हो। तो ये ए बी हो गया, चार्ज रख दिए दोनों का और इस बार P बाहर लिए, लेकिन दूरी तो x से माने थे, तो x ए से अगर x है तो B से कितना हो जाएगा, x माइनस पंद्रह, क्योंकि टोटल दूरी x है तो B से तो इतना पंद्रह घटिए जाएगा ना, तो x माइनस पंद्रह हो गया। अब यहां पे लिखते हैं किसके कारण, और Q1 के कारण, चाहे बिंदु A पर, बिंदु ए के कारण, चाहे आवेश Q1 के कारण, Q1 के कारण, यहां पे Q1 भी लिख सकते हैं। तो QA के कारण क्या हो जाएगा, बिंदु P पे निकालना है ना, तो हो जाएगा VA, तो VA बराबर हो जाएगा one by four pi epsilon naught, आ फिर हो जाएगा QA आ बटा में x, आ इसी तरह QB के कारण VB हो जाएगा, VB का मान हो जाएगा कितना हो जाएगा, तो VB का मान हो जाएगा one by four pi epsilon naught आ QB, आ इसके लिए VB निकाल रहे हैं तो इसके लिए कितना दूरी हो जाएगा, x माइनस पंद्रह। ठीक है, अब दोनों का कह रहा प्रश्न से कि दोनों का जो जोड़ है वह जीरो है, क्योंकि परिणामी जीरो है, तो v बराबर जीरो, तो v के जगह हम लिख सकते हैं v1 प्लस v2, और दोनों का वैल्यू क्या होना चाहिए, जीरो, यानी जीरो बराबर क्या होगा, v1 प्लस v2। अब मान रख देते हैं, तो यहां हो गया जीरो अब बराबर v1 और v2 दोनों में एक चीज कॉमन होगा, v1 और v2 में एक चीज कॉमन होगा, one by four pi epsilon naught, one by four pi epsilon naught दोनों में क्या होगा, कॉमन होगा। अब बच गए यहां पे क्या, Q A by X, Q A by X, यहां हो गया क्या, minus Q B by X minus पंद्रह। तो ये तो जीरो में भाग लगेगा, संख्या से जीरो हो जाएगा। क्यू ए का मान कितना है, अब ये बच जाएगा ना, तो इसका हो जाएगा तीन गुने दस के पावर माइनस आठ अब बटा में एक्स, अब माइनस हो जाएगा दो आ गुने दस के पावर माइनस आठ आ बटा में एक्स माइनस पंद्रह बराबर जीरो। ये जीरो से भाग, जीरो में भाग दिए खत्म, बच गई ये वैल्यू रख दिए। अब लिख सकते हैं तीन गुने दस के पावर माइनस आठ अब बटा में एक्स, ठीक है, अब बराबर हो गया दो गुने दस के पावर माइनस आठ और नीचे हो गया एक्स माइनस पंद्रह, ये तो कट गया, तो ये हो गया थ्री एक्स और माइनस पैंतालीस अब बराबर हो गया टू एक्स। तो इसको उधर ले जाओ, इसको इधर ला दो, तो एक्स बराबर हो गया पैंतालीस सेंटीमीटर, किससे, ए से, ठीक है। और ये दोनों क्वेश्चन हो गया। तो उम्मीद करें अब इससे ज्यादा हम क्वेश्चन नहीं करेंगे, क्योंकि आपको थोड़ा सा दिक्कत होगा, बोर होने लगेंगे, तो इतना अच्छा है। अब इसको आप देख लिए, उम्मीद कर रहे हैं समझ गए होंगे। तीनों तीन टाइप का था, तीनों अलग-अलग टाइप्स का क्वेश्चन लिए। तो उम्मीद कर रहे हैं कि आप इस क्वेश्चन को समझे होंगे और इस क्वेश्चन से संतुष्ट भी होंगे। तो आज इतना ही रखने वाले हैं और अब बताएंगे हम आपको अगले बैच में, अगले, आ, वीडियो में, अगले लेक्चर में। आप सभी को धन्यवाद।